बुद्वार के दिन गरें ये चमतकारी उपाए चमक जाएगा आपसा सोया हुआ भागे नमस्कार मैं हूं सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्छल आज गणीश जी की पूजा देगी आपको विशेश लाग तानी मेरे साथ क्या है इसके पीछे का का जिहां सभी तरह की पूजा पार्ट और मांगलिक कार्यों की शुरुआत करने से पहले भगवान गनीश की विशेश पूजा की जाते हैं यही वजह है कि उन्हें प्रथम पूजनी भी कहा जाता है जोतिशास्त्र में गणपती पपती क्रिपा प्राप्त करने को दिए और समर्पित है दुद्वार के दिन भगवान गनेश जी की पूजा और व्रत करने का विधान है धार्मिक मान्यता के अनुसार ऐसा करने से घर में सुख सम्देदी और खुशाड़ी का आगमन होता है और धन संबंदी परेशानी से भी चुटकारा मिलता है सभी तरह की पूज पात और मांगलिक कार्यों की शुरुवात करने से पहले भगवान गनेश जी की विशेश पूजा की जाती है यही वज़ा है कि उन्हें प्रतम पूजनिये भी कहा जाता है ओम एक दंताय विह वक्र तुंदाय धी मही तन्नो दंती प्रचो गयात यदि आप जीवन में प्रकाश याब करीं माननेता है कि इस उपाय को करने से आर्थिक स्ठिदी में सुधार हुता है साथ ही आय और सुभाणिय में बड़ोती होग यदि विवा में रुकावट आ रही है तो उसे दूर करने के लिए बुद्वार के जिन स्कान करें और पीले वस्तर धारन करें इसके बाद भगवान गनेश और मागौरी का पूजन करें इस जुरान मागौरी को अविवाहित लल्पिया सिंदू समेथ सोला स्रिंगार की चीज़े अर्पित करें माना जाता है कि ऐसा करनी से फुम्ली में बुद्ग्रह मस्बूत होता है और विवा के योड़ भी बरते है इसे के साथ पुनाल के लिए नहीं अमले लिए आप से अग्यों आप सब्सक्राइब केजिए हमारे लिट चानल निस्ट नाइस पूर्पियल को मन्नेवादे